यानि इस विहार की भूमी का जितना संबान करें और जितना गुड़गान करें उतना कम है हलो फ्रेड्स आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर टूटस आईएस के इस प्लेट्फॉर्म पे स्वागत पंदन अभिजन्दन वित्रों दोस्तों आज आपके सामने मैं एक ऐसा महकमून टॉपिक लेके आया हूँ जिसके बारे में ये कहा जा सकता है यदि इसको नहीं समझा या इसके बारे में नहीं जाना तो कहीं न कहीं भारत का जो ज्यान है वो अदूरा ही माना जाएका यानि हमारा जो भारत है वो उत्तर से लेकर दच्छन तक पूरफ से लेकर पस्चन तक पूरा भारत महान है इसमें कहीं कोई दो रहा है लेकिन भारत को यदि अच्छी तरीके से भारत के ज्यान को यदि आत्मसाथ करना है कि भारत की जो भी परंपराएं है किस प्रकार से भारत में ये सारी चीजे आगे बड़ी तो उसे उसके लिए कहीं न कहीं हमें जो है बिहार की तरफ जाना ही पड़ेगा ये हमारी मज़गूरी नहीं है, ये हमारी मजभूती है तो ये जो शब्द आपके सामने दिखाई दिरा है बिहार जिसके बारे में कहा जाता है दा लेंड ओफ पाटली पुत्रा, लेंड ओफ कुसंपुर, लेंड ओफ अचार चानक्या, लेंड ओफ वतम बुद्ध, लेंड ओफ भगवान महावीर इसके लावा बिहार को करपूरी ठाकुर, जैप्रकास नारायन, स्री कृष्ण सिन्ना, इसके लावा तारा देवी, इसके लावा भगवती देवी यानि कितने जो है, ऐसी महत्पूर विभूतियों का नाम दिया जाए, जो शायद नाम कम पढ़ जाएंगे, लेकिन बिहार की विभूतियां, जो है, वो कम नहीं हो सकती यानि कि हमारे पास समय कम पढ़ सकता है, लेकिन विभूतियों के नाम जो है, वो कम नहीं पढ़ सकते यहां से मैं आप से सरफ इतली बात कहना चाह रहा हूँ, कि इस पिहार के द्वारा ना केवल भारत को पूरे विश्चो को क्या-क्या दिया नहीं है तो कुछ यह शब्द आपके सामने लिखे हुए हैं, ज्यान, विध्यान, धर्म, आध्यात्म, संस्कृति, सब्धेता, राजनीती इन सबको यदि एक प्रकार से टोटिलेटी में देखा जाए, तो निश्चत रूप से मैं इस निश्कर्स या मैं ये बात कह सकता हूँ, कि बिहार से महान और बिहार से बड़ी पमित्र भूमी जो है, वो सायधी विश्व में कहीं हो रहा हूँ विश्व में सायधी कहीं हो रहा हूँ, यानि कितनी महान बाते बिहार में चुपी हो रहा है, और महानता की पराकाश्था है, जो बिहार में चुपी हो रहा है, ये हम सबके लिए गौरव की बात है, ये हम सबके लिए संबान की बात है, और इससे बड़ी बात क्या हो सकती प्रुमी का जितना संबान करें और जितना गुड़गान करें उतना कम है शब्द जो है वो कम पड़ जाएंगे लेकिन गुड़ जो है वो कभी कम नहीं पड़ सकते हैं चलिए सुरुबात करते हैं बिहार में हम लोगों ने एक बहुत ही महत्पूर्व व्यक्तित्व परसनल्टी के बारे में हमेशा से चरपरचित नाम की रूप में सुन रखा है जिनका नाम है आरे भट आरे भट को कौन नहीं जानता है आरे भट जिनके बारे में ये कहा जाता है कि गुप्तकाल में पाचवी-छटवी सताब्दी में आरे भट ने अपना जो जीवन है वो पटना यानि उस समें कुसुन पूर कहा जाता था वहाँ पर जो है उन्होंने अपनी सिक्षा आगे बढ़ाई इसके लावा नालगना विश्रुद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द इसके अलावा आरे भट को जाना जाता है कि आरे भट ने कहा पहली बार प्रत्वी गोल है आरे भट ने कहा कि प्रत्वी जो है वो सूर की परिक्रमा करती है लेकिन हमारी ये वडबना है कि इसका जो उस्रे है वो कही न कही कौपर निकस को जाकर मिल गया आरे भट्टी ही जो है ये बात कहा था उन्होंने पहली बार कि इस प्रत्वी में और यहां की बस्तुओं में आकर्षण जो है वो बिद्दमान भैटा है तो आकर्षण यानी गृत्वा कर्षण की बात जो है वो आरे भट्ट ने काफी समय पहले कर दी थी लेकिन श्रे जो है वो कही न कही नूटन महोदय को ही मिलना था क्योंकि उनके उपर एक सेव आकर गिर गया और पूरा जो गृत्वा करशन थियोरी का श्रे हैं वो उनके सर पर सिरोधारे कर दी हैंगा कोई बात नहीं लेकिन भारतिये कभी पीछे नहीं रहे हैं आरे भटके ही एक सिश्य थे जिनका नाम था वराह महिर वराह महिर का एक सिध्धान था ब्रहत सही था पंच सिध्धान थिका और महान ख़गोल शास्त्री थे ख़गोल वेग्यानिक थे वराह महिर के दोरा भी ग्रहों की गती और प्रत्वी की गती के बारे में अनेक प्रकार से जो है चर्चा की गई है वरामीर उज्जहन में रहते थे और चंदरुप्त के नौ रतनों में से एक थे वरामीर के द्वारा जो जोतिस की घंड़ना की गई खगोल शास्त्र में तो आज भी जो हमारा नक्षत्र विज्ञान है जिसमें चंदर्मा का शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष इसके अलावा जो ग्रहों की गती ये जो गणना है इसका एक्जेक्ट कैलकुलेशन आज भी नक्षत्र पांचांग के माध्यम से किसी की भी गणना की जा सकती है और थोड़ा पहले चले जाएं यादी वेदों में भी तो इनके बारे में उल्ले किया जा चुका है ये नक्षत्र ग्रह चंद्रमा और इसके अनुसार समय को निधारित करना ये भारत का ही ज्यान है इसके उपर और कोई भी दूसरा मोहर लगा ही नी सकता है नक्षत्र से सम्मंदित जितनी भी गणना है उसकी exact calculation जो है भारतियों नहीं करके दिये और अब तो ये बात प्रमानित भी कर दी गई है बहुत सारे लोगों ने पूशा गया कि भाई आप एक काम करिये कि भगवान स्री कृष्ण जो है उनकी जनतिती के बारे मताईए स्री राम की जनतिती के बारे मताईए तो उसकी भी गणना जो है वो exact जो है इस नक्षत्र और ये जो समय है इसके माध्यम से करके बताईए तो यहां मैं आपसे बात कहना चाहता हूं मख्य रूप से कि ये जो समय है ये जो काल है यानि time and space इसके में केवल भारती ही है जो कड़ना कर पाए पूरे विश्र में केवल भारती ही है जो कड़ना कर पाए और उसमें भी बिहार की महान दुदूतियों का योगदान था नक्षत्र गढ़ना calculation को आज नासा भी स्विकार करता है और पॉर पांच जार साल दस जार साल पहले की भी गढ़ना है जो है वो नासा के माध्यम से इस थ्योरी के माध्यम से कही बब ¿कही स्विकार किया गया है या इसको सत्यापित कराने का प्रयास किया गया है तो ये जो ग्यान था ये भारत के सर्वस्रेश्ट ग्यानें में से एक था कौन सा ग्यान? चंदर्मा की कलाएं, नक्षत्र ग्रहों की गती और उसके अनसार पूरा एक पांचांग यानि पूरा जो है एक टाइम पिरियड जो है, टाइम स्किल जो है उसका निर्धान कर देगा ये जो है भारती ही कर सकते है तूसरी इससे संबंदित महत्पूर बाद भारत में अनेक प्रकार से जो है हम खगोल शास्त्रे जो है बैत सालाएं देखते है जैसे उज्जैन में, जैसे जैपूर में, ठीक इसी प्रकार जो है, कई स्थानों पर जो है अनेक राजाओं ने ये बर्माने का प्रयास किया तो ये भारत की इसके उपर लीगेस ही है इसका कॉपिराइट कोई और ले नहीं सकता है विसे इसकर गणना प्रणाली में नक्षत्रों के माध्यम से चंद्रमा की कलाओं के माध्यम से ये एकदम एक्जैक्ट और स्टिफिक कैल्कुलेशन बिहार जो है ये ज्यान के तार जो है ये विहार से भी जुड़े हुआ है इन सारी सीजों के यहां आप एक शब्द और देख रहे है इसके बारे में कहा गया है ग्यान यदि ग्यान की बात की जाए और एक शब्द या आपको राजनीती दिखाई दे रहा है यदि इनकी बात की जाए इनसे पहले कुछ धर्म की बी बात करते है और फिर जो है इन पर आते है यदि यह आध्यात्म की बात की जाए तो निश्चेत रूप से पूरे विष्व में सबसे जाना पूरा विष्व यदि किसी छहत्र का रिणी होगा तो वो बिहार करेड़ी होगा क्योंकि पूरे विश्व को एनलाइटमेंट पूरे विश्व को प्रकास जोती पूरे विश्व को प्रकास पुंज देने वाली कोई मिट्टी कोई भूमी थी तो वो बिहार थी महात्मा बुद्ध के रूप में गौतम बुद्ध के रूप में पूरे विष्व को महावीर, जैन, स्वावी जैसे महान अहिंसात्वन धर्म वाली विचार धरा देने वाली कोई भूमी थी तो वो और कोई नहीं बिहार की ही मिट्टी थी ये तो सिर्फ दो विचार धराएं हैं इसके अलावा बौत धर्म की अनेक विचार धराएं जो है ये विहार और इसके आसपास के छेतर में कई बार फली फूली है यहां पर मेरा उद्देश महत्पूर बातों फिर चर्चा की जाए अधर्वाइज बहुत सारी बाते हैं इनके बारे में हम लोग कह सकते हैं पूरे बिस्व में महत्मा बुद्ध गौतम बुद्ध को कौन नहीं जानता हुआ जोनोंने ना केवल एशिया बलकी जावा सुमात्रा मलेशिया जापान इंडोनेशिया चीन और फिर जो है पस्चिं के जो छेतर है वहां पर ये जो बहुत धर्म है ये पूरा जो है एक प ये जो बहुत धर्म है इसकी जन्म भूमी बिहार ही है महत्मा बुद्ध का जन्म जो है लुम्बनी कपिल बस्तू जो है तराई वाले इलाके में हुआ और उसके बाद जो है धीरे धीरे जो है वो ग्यान प्राप्ती के लिए जो है वो आगे बढ़े और गया जो है बोद ग्यान प्राप्त होता है कहा जाता है ग्यान प्राप्त जो है वो पीपल के पेड़ के नीचे हुगा और ग्यान प्राप्ती के बारे में कहा जाता है कि बिना अन्य जल ग्रहन किये हुए छे वर्स की कठिन तपस्या के बाद जो है वैशाकी पूलिमा के दिन जो है महत्मा की कर्म भूमी और यहां से उनने अपने जो पंचे सील सिधार्थ जो है उनको आगे बढ़ाया कौन ऐसा भारती होगा जो सत्य एंसा अस्तेय परिग्रे भ्रमचर को नहीं जानता हो यह भारती प्रमप्रा है जिसमें यह पांच बातें जो है वो आज पूरा विस्तु स्वीक कहीं न कहीं करना ही पड़ता है यह पांच बातें जो है यह बातें कहीं आज तक जो है इसको कोई भी जो है एक प्रकार से कटाक्ष नहीं कर पाया है भगवान महावीर की बात करें तो भगवान महावीर जैसा धर्म और उस जैसा सम्मान पूरे विश्व में लोग आश्यर की नजरों से देखते हैं यानि अहिंसा का एक ऐसा चरम इस्तर एक ऐसा लेवल जो लोग सोच भी नहीं सकते है यानि जैन धर्म में ये माना जाता है कि अणू यानि एक प्रकार से कहा जाए तो पत्थर में भी जो है वो छेतना का निवास होता है सिर्फ वो अब एक तवस्था में होता है अहिंसा की जिस इस्तर की कलपना जैन धर्म में की गई है मुझे नहीं लगता कि विश्व में शायद ही कोई इतना बड़ा प्राणी वादी मानव वादी कोई धर्म होगा जिसने इतनी सूक्ष भाते कही है कि यदि हम उन चीजों का कुछ पालन करें तो हमारा जीवन जो है वो कितना अच्छा हो सकता है प्यार, राजगीर अनेक स्थानों पर जो है सम्मित परवत अस्शुषेन, पार्शुषेन यनि जो 23 में मार, 23, 23 में जो तीन थंकर हुए और 24 में तीन थंकर हुए, इन 24 के 24 जो है, ये तीन थंकरों ने इस जैन धर्म को आवे बढ़ाने का प्रयास किया पर वो भूमी कौन सी थी और कोई नहीं बिहार इसके अलावा, यदि बात की जाए धर्म पे बहुत सारी बाते हैं इन पर भी बात की जा सकती है यदि ज्ञान और राजमीती की बात करें तो बिहार ही है जिसने सिखाया इस सब्वेता को इस पूरे समाज को की राजा को कैसे कारे करना चाहिए एक राजा का क्या करतब होना चाहिए बिहार ने सिखाया आर्थ विवस्था के अंतरगत क्या कारे करने चाहिए बिहार ने सिखाया सामराज को कैसे आगे बढ़ाना चाहिए बिहार ने सिखाया समराट अशोक के सिलालेखों के माध्यम से कि अपनी प्रजा का हित कैसे किया जा सकता है और कोई नहीं मैं आचारे चानक की बात कर रहा हूँ आपसे चंदरोत मौर की बात कर रहा हूँ समराट असूप की बात कर रहा हूँ और दो शब्द जो है इसके बाद फिर लेके आऊँगा यानि इसी के साथ जुड़े हुए है संस्कति और सब्धिता लेकिन आचारे चानक की बात की आमात और इसके माध्यम से आचारे चणक कहने जाते हैं कि राजा जो है सिर्फ एक सामान्य वेतन भोगी से ज्यादा हैसियत रखने वाला कोई भी नहीं है वो राजा की परिभाशा एक लाइग में व्यक्त कर देते हैं आचारे चाणक पहले ही कह जाते हैं कि गुप्तचर विवस्ता यानि एक प्रकार से जिसे आजम के सकते कम्टिकेशन संचार वो क्योंकि राजा की जो कान है वो कान है एक तो गुप्तचर और दूसरा सचेव तो निश्यत रूप से राज्य का कल्यान हो ही नी सकता राज्य का जो है एक प्रकार से वो जो राज्य है वो पतन की हो राज्य बढ़ जाएगा यहांपर मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ आचार चाणक के यहांपर रुके नहीं उन्होंने विदेश नीपी के रूप में बहुत सारी बातें बताने का प्रयास किया इसके लावा जो मित्र है जो पडोसी है उसके अन्दरगत मंदल सिध्धान्त जो है वो देने का प और सारी बाते हैं लेकिन मैं जो है ये सारी बाते जो है एक प्रकार से समखने रूप में आपके सामने रखना चाहता हूँ ये पहले जो है एक प्रकार से कहा जाए डिप्लोमेट थे आचारे चानक के वो ये कहते हैं कि यदि शत्रू कमजोर है हमारे बाद के जो भारती आजाओने ये चीजें सायद नहीं सीखी, आचारे चानक ये बात कह चुके थे, कि आपके जो कडोशी है, ये विदेश नीती मुझे नहीं लगता कि इससे अच्छी कोई बात कहपाएगा पूरे विश्व में उस समय, यानि हम मैक्यावली को भी ले ले, प्लेटो को भी ले अरस्तू को भी ले ले, और कितने भी महतपूर्थ हिंकर की तुलना कर ली जाए, तो मझे नहीं लगता आचारे चानक से महतपूर्थ इसीने बात कही होगी, इस प्रकार आचारे चानक के हो, अपने सडगुण सित्धांत के द्वारा, संदी इविग्रेम, यान, संस्रे, जएधी भाव, और अपने मंडल सित्धांत के द्वारा, आचारे चानक जो है, वो, उदासी मद्य, अरी, इस प्रकार से जो है, यानि वो पहले एक लाइन खीच देते हैं, कि जो हमारा पडोसी है, वो, जो हमारा राज्य है पडोसी, वो किस प्रकार का होना चाहेगी, इस सड़गोड सित्धांत के मात्यम से, और मंडल सित्धांत के मात्यम से, अब क्या कहना चाहते हैं चारक किसमें, सिर्फ कुछ पंक्तियों के अंतरगत, चारक कहते हैं कि यदि हमारा पडोसी थोड़ा सा निर्बल है, निर्बल है, तो उसके उपर अधिकार करने का प्रयास क पर वो कुछ पहस्तिती में यहां चानक के जो है मतस्य नयायका भी उनले कर देते हैं यानि चानक की यह कहते हैं कि यदि जो आपका पडोसी राज्य निर्वल है तो उसे इतना मौका ना मिले कि वो जो है सशक्त या मजबूत होने पाए मुझे नहीं लगता इससे बड़ी विदेशनीची कोई बात कह पाएगा उस सब रहे आचार चानक कहते हैं कि यदि कोई आपका जो पडोसी राज्य है वो थोड़ा सा सशक्त है मजबूत है बराबरी का है तो कहते हैं कि आप उसके बीच में एक उदासी बफर राज्य लेके आओ मुझे तो ये लगता है कि साइद अंग्रेजों ने चानक से ही सीखा होगा कि वो भारत में राज्य करने के लिए दो बफर राज्य लेके आ गए थे एक उन्होंने चीन के लिए तिबबत और दूसरा जो है रूस के लिए सोविय संग के लिए जो अफगानिस्तान को बफर राज्य बनाने का प्रयास किया था इसके अलावा अवद को जो है उन्होंने एक प्रकार से बफर श्टेट के रूप में क्रियो किया था ये बात तो चाणक के उस सबह कह रहे थे और चाणक ने ये कहा कि यदि वो जो आपका पडूसी राज्य है वो आप से थोड़ा सा शक्तिशा लिया या आपकी बरागरी का है लाचार चाणक कहते हैं पहले मित्रता संधी इत्यादी करने का प्रयास करो लेकिन वो मजबूत न होने पहले ये विदेशनीती की सिक्षा चाणक के देर है और जैसा कि मैंने थोड़ी दिर पहले आप से कहा था कि सायद मुहम्मद दोरी के बाद के राजाओं ने ये चीजे नहीं सीखी अधर्वाइस जो हम बाधा अकरांथ नहीं होते यानि हम का मतलब ये कि जो भारत की एक प्रकार से अन्य जो राजवन्स थे वो हारते नहीं यहां मैं आपसे बात कहना चारा हूँ कि चाणक की जो है वो भ्रष्टाचार की उबर कितनी बढ़िया बात कहते हैं चाणक ये कहते हैं कि भ्रष्टाचार जो है उसके लिए कड़ा सा कड़ा दंड मिलना चाहिए यानि जो आचारे चानक के दोरा दंड विवस्ता दी गई, उसमें चानक की मृत्व दंड तक की बात कहते हैं, अंग भंग करने तक की बात कहते हैं, और चानक के भृष्टाचार के बारे भी ये कहते हैं, कि जिस प्रकार, जिस प्रकार यदि जीब के ऊपर शहद रख दिया अधिकार होंगे तो वो राज कोश से व्रष्टाचार करने की कोशिश जरूर करेंगे यह बात अचारे चानक कहने का प्रयास कर रहे है आज से कई सो साल पहले चन्दूत मौर के जो है समय की बात है तीन सो तेज ही सा कूल यहां मैं आपसे सिर्फ इतनी बात करना चारा हूँ कि चानक के के बारे में ऐसी कितनी और महत्मूर बाते है जो मैं आपके सामने और बाते रख सकता हूँ लेकिन ये मूल मुद्दे जो है ये भारत की वो विभूतिया है जिरोंने विश्व में सबसे पहले राजनीती का पाट सिकाया राजा का चरत्र कैसा होना चाहिए चानक ने सबसे ज़्यादा इस पर जो दिया ब्रश्टाचार की उबर चानक के जो है प्रश्टाचार को कड़ी जो है वो एक प्रकार से शब्दों में उसकी निर्दा करने का प्रयास किया है लेकिन क्या आज जो है भृष्टाचार करने पर क्या मृत्युदंड या अंग भंग जैसा कोई अपराद दिया जाता है कहने का ताथ पर यह है कि आज की व्यवस्था से भी यदि हम लोग तुल्ला कर दें तो चानक के ने उस समय रष्टाचार के इतना ज्यादा ध्यान दिया था जितना साइद आज हम नहीं दे पा रहे है ये चानक की जो है ये महान विभूती थे बिहार की यानि तक्षिला में एक चानक तक्षिला से राष्ट की रक्षा का संकल्ख लेकर धरानंद के पास आया थे लेकिन धरानंद ने अपने दरवार में उनको एक प्रकार से बेज़त करते हुए अपान करते हुए उनको भगा दिया जिसके कारण उन्होंने अपनी शिखा को ली और कहा इस शिखा म गांठ तब तक नहीं लगेगी जब तक तुम्हारा समूल चड़से में विनाश्ट नहीं जाता है। काल के बाद भारत में एक विशाल जिसके लिए हम एक प्रकार से अपने इतिहास में अपने आपको गौरानवित महसूस करते हैं। यहां मैं आप से बात करना चाह रहा हूं कि भारत में पहली बार एक महान सामराजी की स्थापना और महान सामराजी जो है वो कैसे स्थापित दिया जाए। भी कहीं न कहीं आचारे चानक के प्रयासों से ही यानि बिहार के ही ये एक राजा थे चंडरो तुमौर जिनके उपर जिनके प्रधान मंतरी और कहीं न कहीं जिनके जो है राजिनतिक विचारों से ही इस महान सामराजी की स्थापना हो पाए। तो ये बिहार जो है ये एक महाजनपत से एक महान विशाल सामराजी तब्दील हो गया कोई ना कोई तो बात होगी वहाँ के जो है शाशन करने वालों में किसी ना किसी प्रकारगी तो एक राजमितिक कुशलता होगी उनके पास तो ये मैं आपसे बात सिर्फ इतनी कहना चाहता हूँ कि ये जो विशाल मगद सामराज्य था ये विशाल मगद सामराज्य एक इतने बड़े सामराज्य में तब्दील हुआ कि जो भारत के सबसे महान और विशाल सामराज्य में से कहा जाता है उसी बहार में एक महान राजा हुआ जिसे कहा जाता है समराट असो देवनाम पिये दर्सी देवताओं में जो प्री है और याद रखना भारत की जो परंपरा है उसमें ये कहा जाता है जादा धन जादा बड़ा राजा बहुत बड़े पैसे वाला व्यक्ति जो है उसे कभी स उन्हें का आधार मना गया है कि कौन कितना बड़ा त्यागी है त्याग करने वाले को सबसे बड़ा जो है महान मना गया है जैन धर्म आपके सामने उधारन है। इसलिए जैन धर्म की कहीं न कहीं चर्चा आही जाती है। समराट असोग ने एक विसाल समराजी पहले तो इस्थाबित करके बिताया और उसके बाद जो है वो पूरा समराजी जो है अहीसा की मीतिक अंतरगत जो है वो त्याग कर या अपने पत्रों को देते हुए वो जो है सन्याज के मार्ग पने के लिए ये होता है भारत की परंपरा इसे बोला जाता है बड़ा दिल इसे बोला जाता है कि हम उस सिखर तक पहुँचने के बाद जो कुछ भी है सब कुछ जो है दान करने की छंता रखते हैं ये है भारत की परंपरा और ये कही न कही इसके तारवी जुड़े हुए है बिहार से सरस्कृति और सब्विता की यदि बात की जाए तो एक विक्ति था जिसका नाम था मेगस तरीच इंडिका जिसके द्वारा जो है एक महत्पूर पुस्तक लिखी गई थी इसके लावा हुएन संग का नाम सुना होगा आप लोगों ने और बहुत सारे विदेशी यात्री जो है वो मौरे सामराज जो है उसके वैभव को देखने के लिए पाटली पुत्र कुसंपूर पहुंच देते तो एक महान जो है विदेशी यात्री मोलता है कि मैंने इरान की सूसा एक वतन पूरे विश्व में सबसे भव्य और महान नगर जो सुन रखे थे पाटली पुत्र तो उससे कई गुना जादा अच्छा भव्य नगर है क्यों चारो तरब जो है इतने सुन्दर और ध्यान भगीचे लकडी के राजपसाद वो भी कई मंजल पूचे और उनके चारो तरब जो है सुन्दर जो है नजियों के रूप में पानी बह रहा है सुन्दर ज़रने इसकी जो एक प्रकार से तुलना की गई है यह चंद्रुपत मौरे जब चलते थे तो एक प्रकार से तोते जो है वो कही न कही गुडगान करते हुए आगे बढ़ते थे यानि ये एक प्रकार से तराकाश्ठा है उस महानसदेता उस महानसकती की इसकी तुल्ला ये खी गई है इरान के सूसा एक वतन से विश्यू के सबसे बड़े भव नगरों से और ये कहा गया है की स्तंब है जो यहां कर पार्ष प्थर की इस्तंब लगाई गए जिनका जो प् बिंदह चल जो है परवत पालाओं से जो पत्थर लेके आए एक आश्मी पत्थर, उसकी उपर कंट, उसकी उपर अनेख प्रकार की इकलाकृतियां और एक आश्मी यनि एक ही जो है और पॉलिश किया हुआ पत्थर, ये जो महान संस्कृति और सब्धिता के ये कुछ लक्ष हार था जब एक प्रकार से कह सकें कि आज का निवार्ग या हम आज के सबसे डवलोमेंट किसी सिटी को सोच सकते हैं, सैन फ्रांसिसको को, या फिर होंकाउं को, या फिर जो है सिड्नी को, तो मझे नहीं लगता है कि उस समय जो है, यानि ये मौर रिकाल में उस समय जो है, ये पाटली पुत्र से भव कोई नगर होगा, जब लोग घास, फूस और जोपडियों में रहते हैं, लकडी के राजप्रसाद और उसमें भव नकाशियां, एक आश्म पत्थर, पॉलिस दार पत्थर, एक पत्थर और वो पत्थर जो है कहां से आ रहा है, यूपी के मिरज पत्थर कैसे आया होगा, उस पत्थर से कैसे जो है भव विमारते बनी होगी, और भव विमारतों में कैसे संसकुची की कहानी, सब्वता की कहानी लिखी होगी, इस बिहार को, और इस बिहार की भूमी को, इसी लिए तो हम कभी सायद विस्मत नहीं कर सकते, हम क्या पूरा अविश्व जो है विस्मत नहीं कर सकता, इसी आध्यात्मी परंपरा में एक महान व्यत्तित का नाम आता है आचारी संक्राचारी, आचारी संक्राचारी जिनोंने भारत में चार मठों की स्थापना की थी, और पूरे भारत में एक बार फिर अपनी परंपरा, अपने मत को आगे बढ़ाने का प्रयास किया संक्राचार विदान दर्सन ब्रह्म की बात की गई ब्रह्माम सत्कन जगत्वित्यम संक्राचार एक शब्द में उन्होंने इस पूरे संसार को प्रवाशित करने का प्रयास किया त्रिकाल अबाधितम यह होता है महान व्यक्ति की निशानी जो व्यक्ति जितना महान होगा वो उतने कम शब्दों का प्रियुक करेगा एक शब्द सिर्फ एक शब्द और वैक्या करती पूरे संसार की त्रिकाल अबाधितम व्रम क्या है जो तीनो काल में अबाधित है इस से सरल वाक्या हो ही नही वो महान संक्राचार जो जो सिमठ जो स्रिंगेरी जो द्वारगा जो पुरी गोबर्धन ये सारे मठों की स्थाफ्रा करने वाले जब भारत की यात्रा करते हुए बिहार पहुंचते हैं तो वहाँ एक प्रकार से उनकी मुलाकात होती है मंदन मिस्र से मंदन मिस्र से सास्तरात होता है और कहा जाता है कि संक्राचार जो है वो मंदन मिस्र की जो पत्नी थी उनसे कहीं न कहीं सास्तरात में एक सम्मान पूरवक जो है महिला के सम्मान और तमाम प्रकास से जो है एक प्रकास से करतग्यता रूप से जो है संक्राचार ने मौन हो जात पड़ा हार माननी तो तो मित्रो दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहता हूँ ऐसी क्या खास बात है बिहार की मिट्टी में ऐसी क्या खास बात है बिहार में वहां के कड़कड में वहां के रजरज में और वहां के एक प्रकार से जो भी वहां की हवा है पानी है जल है कण है क्य वहाँ पर बौधिक योद्धा जो है पैदा होते हैं वहाँ पर ज्ञान विज्ञान के महान योद्धा पैदा होते हैं जो संस्कृती सब्विता को आगे लेके जाते हैं और इतने महान व्यक्तित्व और बुद्धी वाले इंसान पैदा हुए जो होने पूरे विश्व में अपनी अमिट छाप जो है, कईयों वार जो है, स्थापित करते हैं, ऐसा क्या है बिहार की मिट्टी है, तो यही मैं आपसे कुछ बाते, कुछ शब्द जो है, वो कहने के लिए, जो है, आया था, कि निश्शित रूप से, इस बिहार की मिट्टी को, बिहार की अस्विता को, जितनी बार प्रणाम किया जाए, उतना कम है, भारत को यदि जानना है, तो हमें कहीं न कहीं, बिहार जाना ही पड़ेगा, यदि और आगे की बात की जाए, यानि थोड़ा सा वर्त्मान की बात की जाए, तो बिहार की भुभूती यनि जो है एक प्रकार से अनुगरण नरायन सब लोग जानते होंगे अनुगरण नरायन सिन्ना जी इसके अलावा स्री कृष्ण इसके अलावा जेपी जैप्रकास नरायन इसके अलावा प्रभा देवी इसके अलावा तारा देवी और तारा देवी और पुलिस ने गोलियां चलाई एक गोली जो है उनके पती के सीने बेजा के लगी तारा देवी ने अपनी साड़ी से उनको समाले रखा और तरंगे जंडे को फिर आगे लेके बढ़ी और उसके बाद फिर एक गोली लगती है वो उनके पती तो जो है वहाँपर शहید हो जाते हैं लेकिन तरंगे के मान को घठने नहीं दिया वो तिरंगा जो है वहाँपर फिरा के ही मंदी यह है बिहार की मिठी जोनों ने देश की अजादी के लिए क्या नहीं किया और ये जो तिकड़ी, ये जो जोड़ी मैं इसकी बाद आप से चर्चा कर रहा हूँ, यानि बाबू डाक्टर राजिंदर प्रसाद, भारत के राष्टपती रहे हैं, अनगर नाराण, जो है सिन्ना, इसके लावा स्री कृष्ण और जेपी नाराण, तो इसमें से जेपी ना अंधी को भारत में स्थापित करने में बड़ा योगदान दिया है, हम लोग महत्मा गांधी के बारे में बहुत सारी चीचे पढ़ते हैं, बहुत सारी, लेकिन याद रखिये, बिहार की वो मिट्टी है, ये बिहार की वो नेता है, जिन्होंने इस अंदोलन को सफल बनाने अपना जी जान लगा किया, टाक्टर राजिन प्रसाद अंगर नाय, ये जो भी उस समय यानि 1892-1896, उस समय जो है, सिक्षा का एक बहुत बड़ा केंदर हुआ करता था कलकत्ता, वहां से लोग मेट्रिकुलेशन के बाद पढ़ने जाते थी कलकत्ता, वहां से लोग, बैर सिक्षा का केंदर नहीं था, सिक्षा का केंदर तो जो है, बड़े-बड़े जहां विशुद्धाले थे, उसमें कलकत्ता ही लोग पढ़ने जाते थे, और विहार से लेकर विहार, विहार से लेकर कलकत्ता, यानि मोश्टली जो जनता है, वहां पढ़ने जाती थी, ये एक सब्देता थी ये सायद जो है नई युवा फिडी के लोग सायद विस्मृत जो है वो उनको ध्यान नहीं होगी लेकिन आप इस बात पे घर्व कर सकते हैं कि ज्यानविज्यानगा यानि सिक्षा का बड़ा बहुत बड़ा केंद्र था ये पट्टी ये बेल्ट ये छेत्र य यहाँ पर बहुत बड़े बड़े वित्वान और यहाँ के विश्विद्यालों पर अध्धन करने वाले जितने भी छातरते वही आगे जाके राश्ट्री आंदोलन से लिए जैसे मैंने अभी आपको नाम लिया अनुगरे नाराने सिन्दा इसके लावा जो है एक नाम लि इसके अलावा जो है वो जो छेत्र था यारी अंग्रेजों के समय ये इतना महान छेत्र था खासकर बेहार से लेकर बंगाल तक का यहां पर एक से एक बढ़कर बौद्धिक नेता एक से बढ़कर एक जो है सुतंतरता सेनानी और इन्होंने राष्टी आंदोलन में जो है इनके बारे में नहीं जानता होगा सेहासन खाली करोग की जनता आती है वो प्रसित नारा और उन्होंने सिर्फ एक ही बार जो है एक प्रकार से अलख जो है वो जनता के बीच में एक चेत्रा जो है वो इस्थाफित करने का प्रयास किया और तकता जो है वो सेहासन जो हिल सकता, 70 का दसक, 80 का दसक, 90 का दसक, यानि बिहार में और मान लेता थे करपूरी ठाकुर, क्या समय था वो बिहार का, यानि वहाँ पर राजमीती विचारधाराओं को भी कितना सम्मान दिया जाता, जो आज फर्नार्डिस जो है, एक जिस कहा जाता है कि इमर्जेंसी में जो है बड़ी बहुत प्रताडित हुए, इमर्जेंसी में जो है, उनके हतकड़ी जो है, इनको जेल में जो है, कितनी मुरी पस्तिती में रखा गया, लेकिन उनकी जो भाषा है, वो सहथता जो है, वो पूरा भारत स्वितार करता है, जॉर्ज फर्नांडिस, करपूरी ठाकुर, ये बिहार की वो महान भुमूतियां है जिनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है। तो आज हम लोगों ने प्राचीन काल से लेकर और आधुनिक काल तर इस बिहार की महान मिट्टी, महान सम्विता, महान सह्षकती, विचार दारा को समझने का प्रयास किया है और मेरा मूल्वत उद्टी से ये है कि ये जो अलक है, ये जो जागृती है, ये जो चेतना है, ये सदैव युवाओं के हिरदय में सन्जोय रहें। मेरा मुल्वत उद्दे से है कि बिहार की मिट्टी को प्रेम करने वाले बिहार की मिट्टी को ना केवल बिहार के लोग बलकि पूरे भारत के लोग प्रेम करने वाले वो अपने हिर्दे में बिहार के प्रती ये जो अस्मिता है ये जो सम्मान है वो हमेशा बना के रखते इतना कुछ बिहार ने दिया है मुझे नहीं लगता है कि पूरा जो भारत है पूरा विश्व जो है वो सायद ही जो है ऐसे किसी छेतर का इतना रिडिम होगा तो सभी भारत वासियों से और खासकर सभी युवाओं से और सभी प्रतियों की परिक्षा की तैयारी करने वाले जो विद्यारती हैं UPSC, State PSC उन सभी से मैं यही बात कहूंगा कि आप जो है भारत में अपने आपको सबसे ज़्यादा गौरान अन्मित महसूस कर सकते हो इस बात के लिए आप जितनी चाहें उतनी मिठाई का सकते हैं कि हम जो है वो बिहार की मिट्टी से है पूरे भारत के लोग ना केवल बिहार से बलकी पूरे भारत के लोग कि बिहार जो है वो हमारे देश में और इस बिहार की मिट्टी में ऐसे ऐसे महान में होती हुए तो योनोंने पूरे विश्व को हिला के रख दिया। कोई हो वह भारत वर्सका चिप्र बिहार से एक और महत्पूर्ण परस्नेल्टी हुई थी जिनका नाम था प्रभावती देवी और महत्मा गांधी और महत्मा गांधी की जो पत्निय इनके साथ जो इनोंने काफी प्रयास किया था मजहर अलुख सदात आस्रम की नोंने इस्थापना की थी महान परस्नेल्टी बखत सिंग बखत सिंग के बारे में यह कहा जाता है कि महत्मा गांधी जब बिहार अपनी यात्रा पे आये थे तो कुछ बिद्रोयों ने या फिर कुछ जिसको हम कह सकते हैं अंग्रेजों के मात्मा गांधी के खाने में जहर मिलाने का प्रयास किया गया था और उसके लिए बखत सिंग को काफी लोब लालज देने का प्रयास किया उन्होंने बना कर दिया वो सहीद होने के लिए तयार हो गए लेकिन उन्होंने भात्मा गांधी के भोजन में जहर नहीं मिलाया ये है विहार की असमिता प्राण जाए पर बचन ना जाए और कितनी महान विरूतियों कि मैं चर्चा कर सकता हूँ लेकिन मजे यही पर रुकना पड़ेगा समय की मरियादाएं अंत में सिर्फ इतना ही कहना चाहूँगा आप सभी लोगों से कि अब आपके कंधों की उपर भी ये जिम्मेदारी है ये बिहार की जो गौरवशाली परंपरा है संस्थती है चेतना है जागरती है और जितनी भी महत्पून हम लोगों ने बातें बिहार के बारे में कहीं यानि पूरे बिहार के सांस्कृतिक सामाजिक आर्थिक राजनितिक सभी प्रकार के आपको वैविद्ध को जो इतिहास के पन्नों पर कही न कही दरधारित किये गए है छुपे हुए है उन सब को जो है आपको अपने हिर्दय में सुझो के रखना है और उन सब को जो है आपको एक बार फिर जो है उसकी जागरती उसकी चेतना जो है वो पूरे भारत में ज़रानी है मित्रों दोस्तों आज यही तक आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद फिर मिलते हैं बंदे मात्रम भारत माता कीज़ें पूरे बंदे आप सफ्चाल इसका लोगों का बार आपको एक बारत बारत बारत